तो सबसे पहले आपको Inshot ऐप को डाउनलोड करना होगा। Inshot एक वीडियो एडिटिंग ऐप है। वीडियो एडिटिंग ऐप में आपको सबसे पहले इस तरीके का इंटरफेस दिखेगा और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखता है वीडियो का। अब वीडियो के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिखेगा न्यू का। जब आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो जो भी आपकी गैलरी में या जो भी आपके फोन में वीडियोस हैं वो यहाँ पे आपको शो हो जाएंगी। यहाँ पे आपको वीडियोस दिखेंगी, ऊपर आपको यहाँ पे फोटोज दिख जाएंगे और ऑल पे क्लिक करेंगे तो फोटोज वीडियोस प्लस दोनों आपको दिख जाएंगी। बट हमें अभी यहाँ पे एक वीडियो को एडिट करना है, तो सबसे पहले हमें जो भी वीडियो को एडिट करना है हम यहाँ से पिक कर लेंगे। जैसे मैंने इस वीडियो को पिक किया है, अभी जैसे मैंने इस वीडियो को पिक किया है तो यहाँ पे Inshot का लोगो आ रहा है, बट हमें इसको इनविजिबल करना है, हमें यहाँ से हटाना है। तो सबसे पहले इस पे आप क्लिक करेंगे, उसके बाद आप ही इसे यहाँ से रिमूव कर सकते हैं इजीली। अब इस तरीके से आपका ये जो यहाँ पे टैग था Inshot का वो रिमूव हो चुका है। अब हम यहाँ से मेन जो एडिटिंग होती है वो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले जो भी हमारी वीडियो का फॉन्ट होता है, उसका फ्रेम होता है, वो हमें डिसाइड करना होता है। जैसे कि हम यूट्यूब पे वीडियो अपलोड करते हैं तो उसका साइज होता है, जब आप यहाँ पे आएंगे सबसे पहला ऑप्शन आपको दिख, दिख जाएगा यहाँ पे कैनवास का। जब आप कैनवास पे सिलेक्ट करेंगे तो आपको यहाँ पे काफी सारे फ्रेम्स मिल जाएंगे। यहाँ पे काफी सारे आपको फ्रेम मिलेंगे। यूट्यूब वीडियो का जो लॉन्ग फॉर्म का वीडियो होता है उसका फ्रेम होता है सिक्सटीन बाय नाइन का। तो आपको इस फ्रेम पर क्लिक करना है। अगर आप इस फ्रेम पे क्लिक नहीं करेंगे और कोई सा और दूसरा फ्रेम, फ्रेम लेंगे तो वीडियो लॉन्ग फॉर्म में नहीं मानी जाएगी। जैसे इसके बराबर में आप देख सकते हैं कि ये रील वाला फॉर्म है। अगर आप इस वीडियो को ऐसे नीचे ऊपर करेंगे तो ये वाला जो फॉन्ट है, ये जो फ्रेम है, ये लॉन्ग वीडियो का नहीं है, ये शॉर्ट का है। तो लॉन्ग वीडियो के लिए आप ये वाला फॉन्ट को चूज करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद अब हमें मेन देखना है कि हमारी वॉइस जो है, वीडियो की जो वॉइस है वो कम होगी। तो आपको यहाँ पे सबसे पहले जब आप यहाँ से आगे करेंगे तो आपको एक ऑप्शन दिख जाएगा वॉल्यूम का। जब वॉल्यूम के ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे हंड्रेड दिखेगी वॉल्यूम। अब हंड्रेड वॉल्यूम को हमें तेज करना है तो आप इसे पूरा टू हंड्रेड कर सकते हैं इस तरीके से। अब हम इस वीडियो को एडिट करना स्टार्ट करेंगे।
अब नेक्स्ट ऑप्शन आता है स्प्लिट का, जो कि मेन पॉइंट होता है किसी भी वीडियो एडिटिंग में। अब ये पॉइंट होता है कि हम जो वीडियो शूट करते हैं तो शूट करते टाइम काफी ज्यादा हम मिस्टेक्स करते हैं बोलने में, अ, काफी ज्यादा मतलब कुछ गलती हो जाती है, कुछ मिस्टेक हो जाती है। तो अब हम अब हम उसे कैसे एडिट करेंगे? तो सबसे पहले आपको वीडियो को प्ले कर करके देखना पड़ता है। वीडियो को जब आप प्ले कर करके देखोगे तो जैसे मैंने यहाँ पे मेरा ये यहाँ तक इंट्रो है। अब मैं आपको एक करके दिखाती हूँ कि कैसे मैं इस वीडियो को एडिट करूँगी। अब मुझे मैंने ये सुन के देखा। अब मुझे यहाँ तक अपनी वीडियो में मैंने कुछ गलत बोला है, मानते हैं कि मैंने यहाँ पे कुछ गलत बोला था और मुझे यहाँ पे बिल्कुल मैंने यहाँ से सही बोलना स्टार्ट किया है, तो आपको इस वीडियो को वहीं पे ले जाना है। जैसे मुझे यहाँ से इस वीडियो को कट करना है यहाँ से, तो मुझे क्या करना है कि ये जो व्हाइट लाइन, आपको ये व्हाइट लाइन दिख रही होगी, उस वीडियो को वहाँ पे सेट कर देना है कि मुझे यहाँ से इस वीडियो को कट करना है और जाना है स्प्लिट के ऑप्शन पे। इस ऑप्शन पे आपको जाना है स्प्लिट पे। जब आप स्प्लिट पे जाओगे तो ये वीडियो दो पार्ट में कट जाएगी, ये वीडियो दो पार्ट में कट जाएगी। अब आपको क्या करना है, इस पार्ट को जो आपका गलत पार्ट था, जो आपका मिस्टेक था, उसे आप इस तरीके से बंद भी कर सकते हैं, इस तरीके से क्लोज कर सकते हैं। अब मुझे यहाँ से इतना पार्ट नहीं चाहिए तो मैंने यहाँ से यहाँ तक क्लोज कर दिया। अब हम इसे प्ले करके देखेंगे इस तरीके से। अब दोबारा से आपने यहाँ पे कुछ गलती कर दी, दोबारा से स्प्लिट कर दीजिए। दोबारा से स्प्लिट करने के बाद ये पार्ट अलग हो गया और ये पार्ट अलग हो गया। अगर आपको इस पार्ट को पूरी तरीके से डिलीट करना है, ये पार्ट पूरा गलत है, तो यहाँ डिलीट का ऑप्शन है, पूरा पार्ट डिलीट हो जाएगा, बट उस पर क्लिक करना है। डिलीट करने से पहले ये देखना है कि किस पार्ट पे आपने सिलेक्ट किया हुआ है। मुझे ये पार्ट डिलीट करना है तो इस पे क्लिक करके हम डिलीट कर देंगे। अब डिलीट करने के बाद क्या होगा कि इस तरीके से आपको पूरी वीडियो को सुन सुन के जो भी आपने बोला है, धीरे धीरे आप सुनोगे कि मैंने क्या गलत बोला है, कहाँ पे गलत बोला है, तो आपको वहीं पे वीडियो स्टॉप करनी है, वहीं पे स्प्लिट देना है। स्प्लिट देने के बाद अगर आपको लगता है कि मैंने थोड़ा सा गलत बोला था, थोड़ा सा बीच में सही बोल दिया, तो क्या करना है, थोड़ा सा यहाँ से इस वीडियो को इस तरीके से कर देना है ताकि वो जो गलत पार्ट था वो सिर्फ छिप जाए और सही जहाँ पे आप बोल रहे हो वो स्टार्ट हो जाए, इस तरीके से। तो जो है स्प्लिट की ये मेन पॉइंट है, ये किसी भी वीडियो का मेन पॉइंट होता है कि हम गलत चीज बोलते हैं उसको हमें डिलीट करना है। तो ये पॉइंट आपको बार बार करके देखना होगा। मैंने जो बताया ये सेम तरीका है, बट आपको करके देखना होगा तभी आपको क्लियर होगा कि मैं क्या बोलना चाह रही हूँ। तो आप इस इस चीज को, इस पॉइंट को करके देखना अपनी वीडियो में, और अगर नहीं क्लियर हो तो आप दोबारा रिकॉर्डिंग भी देख सकते हैं। अब हम करते हैं वीडियो को सेव। वीडियो को सेव करने का ऑप्शन आपको यहाँ पे दिख जाएगा ऊपर।
जब आप वीडियो को सेव करेंगे तो आपको यहाँ पे क्वालिटी मिल जाएँगी कि क्या क्या आपको क्वालिटी यहाँ पे मिल रही है। तो आपको ये वाला ऑप्शन चूज करना है, मैंने ऑलरेडी सिलेक्ट किया हुआ है, आपको ये वाला कर देना है। तो सेव पे क्लिक जब आप करोगे तो ये वीडियो आपकी डाउनलोड होनी स्टार्ट हो जाएगी। अभी यहाँ पे आपको एड शो होगा। इसके बाद आप इस वीडियो को डाउनलोड करके ये वीडियो डायरेक्ट आपकी गैलरी में जाएगी। हंड्रेड तक होगी जब ये वीडियो डाउनलोड हो जाएगी।